दोस्तों वेल्कम बेक टो आपनी इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग की जरनी है उसको स्टार्ट करने से पहले आप इस वीडियो को सुरू से लेकर लाज तक जरूर देखेगा ताकि आपके मन के अंदर है जितने भी जो डाउट्स है वो किलियर हो सके देखे आज के समय में आप लोग देख रहे होंगो जो फोरेक्स मार्केट काफी ज़्यादा पोपलर हो रही है लोग है इसकी तरफ काफी ज़्यादा आकरशित हो रहे है लेकिन अगर आप भी फोरेक्स मार्केट के अंदर इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग करने जा रहे है तो आपको एक ऐसा एक्चेंज हैं यहां पर जो नए नए रूल रेगुलेशन लाते हैं ताकि इन्वेस्टिंग जो ट्रेडिंग की जरनी है लोगों की इदर बहुत सही से हो पाए इसलिए दोस्तों जब भी हम फोरेक्स ब्रोकर इदर चूज करते हैं तो यह जरूर देखना है कि भीया वो है वह ना दोस्तों जो ब्रोकर के लिए नए जो रूल रेगुलेशन है वह इदर बनाता है साथ में यहां पर दोस्तों जो लो है नए ने वह यहां पर एड़ोन करता है ताकि जो इन्वेस्टर से उनका फंड पूरी तरह से प्रोटेक्ट हो पाए यहां पर मैं ऑवराल ए जो रेगुलेशन है वह दिखाए दे जाएंगे टायर वन टायर टू टायर थी और अगर हम एक एक को एक्सप्लेइन करते तो टायर वन के अंदर दोस्तों जो कठोर रेगुलेशन है वह यहां पर दोस्तों जो रेगुलेटर है वह बनातार जिसको जो ब्रोकर को फोलो करन तो यहां पर दोस्तो जो investor और जो trader है उनका दोस्तो जो पैसा है ना यहां पर जो रिज्रव रखा गया है वहां से उसकी पूर्ति की जा सकती है साथ में यहां पर है ना जो regulator रहता है वो जो strict rules है नए ने दोस्तों जो framework है नए ने ला है नए ने दोस्तों जो इतने trading और जो investing को है ना protect करने के लिए ना जो यहां पर जो low बना सकता है और जिसको है ना इधर जो broker को है ना इधर follow करने पड़ते हैं तो यहां tire one के अंदर है वो इधर है ना इसके अंदर आते हैं दोस्तों जो ESMA है वो यहां पर European Union के अंदर जो financial regulation है उनके जो मापदंड है वो निरिधारित करता है और यहां पर high level का जो investor का जो protection है ना वो यहां पर दोस्तों यह है ना complete इसको करता है साथ में यहां पर जो ASIC है दोस्तों इसको भी जाना जाता है जो कि जो framework जो regulating जो financial market के अंदर बनाने के लिए और दोस्तों जो है ना जो यहां पर जो holding broker की जो accountability इसके हाथ में इधर रहती है अब हम बात करते हैं सेकेंड regulation की जो कि टायर 2 इसको बोलते है यहां पर जो moderate level की दोस्तों जो regulations है वो यहां पर आती है यानि कि जाना तो बिल्कुल जादा है strict और ना ही बिल्कुल दोस्तों lower level की यहां पर जो moderate level की जो regulations है उसको इधर follow किया जाता है जैसे कि अगर हम दोस्तों capital रिजरो की इधर बात करते है तो यहां पर tire 1 की apex है जो capital रिजरो है कम हो शकता है लेकिन यहां पर दोस्तों जो investor protection है ना व उनको follow करना पड़ता है यहां पर भी जो marketing जो practice है उनको इधर monitor किया जाता है लेकिन tire 1 की apex है यहां पर थोड़ी सी flexibility इधर दी गी है अगर हम example के हिसाब से समझना चाहें तो यहां पर जो the financial sector conduct authority जो की FSCA है इसका है ना दोस्तों एक example है जो की moderate category के अंदर आती है FSCA है वो यह यहां पर जो monitoring करती है जो marketing practice है product offering है और how to handle जो customer की जो complain है उनको पूरी तरह से supervision किया जाता है इधर FSCA के दुआरा तो यहां पर moderate level के अंदर है इस तरह की दोस्तों जो category है उनको include किया जाता है so next यहां पर आ जाता है tire 3 यानि limited regulation अगर इसके अंदर हम देखते हैं दोस्तों जो investor की जो protection है यहां पर बहुत कम होती है या ना के बराबर होती है यानिकि साइध हो सकता कि इसके अंदर exist ही ना करें यहांपर साहत में दोस्तों जो capital जो adequate जो रिजराओ के रूप में रखे गी थी वो बिलकुल कम हो सकती है minimum हो सकती है या ना के बराबर भी होती है अगर इस तरह का कोई broker के साथ दोस्तों आप deal कर रहे हो आपकी जो investing over trading कर रहे हो तो आपको बहुत सोच समझ कर यहाँ पर कदम रखना है क्योंकि यहाँ पर किसी भी तरह का दोस्तों जो rule regulation है वो किसी भी तरह का follow नहीं किया जाता है और हो सकता है कि आने वाले समय में यहाँ पर द खोज कर रहा था जो कि बहिया जो top tire के जो regulators है उनके दोवारा regulated हो तो काफी ज़्यदा दोस्तों खोजबीन करने के बाद जो है ना मुझे एक forex broker सबसे बढ़िया लगा उसका नाम है VT markets देखे जो VT markets है जो top tire के जो regulators है उनके दोवारा regulated है यहाँ पर देखे जो VT markets है जो ASIC जो कि Australia उसके दोवारा regulated है साथ में जो FSC जो कि South Africa है उससे भी regulated है और साथ में यहाँ जो FSC यहारी कि Morisius Financial Service Commission है उससे भी regulated है तो यहाँ पर दोस्तों जो VT markets है ना दोस्तों जो top tire के जो regulators है उनके दोवारा regulated है और पूरी तरह से दोस्तों जो rule regulation है उनको इधर follow करता है त यहाँ पर आपको कई सारे benefit देखने को मिल जाएंगे सबसे पहले जो high capital है यहाँ पर दोस्तों जो प्रियाप जो capital है वो रिजरव के तोर पर रखा जाता है यहाँ पर दोस्तों जो transparent जो practices है उनको इधर adopt किया जाता है साथ में दोस्तों जो investor है उनके protection के लिए ना दोस्तो यहाँ पर पूरी तरह से focus इधर किया जाता है जैसा कि आप जो मेरी mobile की दोस्तों इधर screen पर आप लोग इधर देख रहे होंगे trading can be easy with VT markets VT markets is regulated by top tier authorities and trusted by 2 lakh से जादा दोस्तों जो user globally यहाँ पर दोस्तों जैकि आपको करना क्या सबसे पहले आना आपको इधर है जो download करना है VT markets जिसका link मैंने description में दे दिया है साथ में दोस्तों आपको details है इधर feel करनी है और आपका preferred account type है वो यहाँ पर choose करना है उसके बाद आपकाicker영 रिएरिफकेसन है वो इधर आपको complete करनी है और यहाँ पर दोस्तों है जो आप है इधर जो deposit है जो प्रैफर्ट जो payment channel है उसको आप इधर choose कर सकते हो उसके दोवारा deposit कर सकते हो साथ में दोस्तों एक बड़ी बात हो रहे है आप यहाँ पर जो trading start कर सकते हो VT Markets के साथ as low as 50 USD से यहाँ पर आपको trading start हो जाएगा और इसके लिए दोस्तों है आपको download कीजिए VT Markets app जिसका link मैंने description में दे दिया है तो एक और additional information मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आप यहाँ पर जो VT Euro Cup 2024 है उसके अंदर भी participate कर सकते हो यहाँ पर gas करके है आप है एक हजार USD तक है विन कर शकते हो इसके लिए दोस्तों simply है अगर मैं बोलना चाहूं यहाँ पर देखिए पिक दा Euro Cup champion and win from a price pool of USD 1000 with VT Markets app term and condition apply यहाँ पर देखिए जो है ना जो campaign का जो period है वो 14 June 2024 से लेकर 14 July 2024 तक है जो कि दोस्तों 31 days तक रहेगा यहाँ पर जो prize है वो यहाँ पर prize pool of जो है एक हजार USD का है इसके लिए participate कैसे करना वो बिल्किली simple है प्रोमू के अंदर आपको यह दोस्तों हिस्सा लेना है इसके जो है ना आपको जो many task है वो as well possible है उसको complete कीजिए और ज्यादा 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 जो टिकेट है आप जीत पाएंगे और यहाँ पर है ना जो euro cup जो championship है उसको अगर आप gas करते हैं तो आप यहाँ पर जो 1000 जो USD है ना वो इधर जीतने का मोगा आपको मिल सकता है लेकिन य लिंक मैंने description में दे दिया और अपनी जो investing और ट्रेडिंग की journey start कीजिए आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी अच्छे लगे तो दोस्तों like कीजिएगा फिर मिलेंगे तब तक के लिए जैहिन बंदे मात्रव